चैनल के सभी अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन सब्सक्राइब करें अब जाना चाहूंगा पहला इंट्रू है आपका हमाईज चैनल पर और समझना चाहूंगा कि राजनितिक सफर आपका आज तक का कैसा रहा क्योंकि आम आदमी पार्टी के लेहर चली थी उसी वक्त जो विधायक आई थे उसी वक्त आपने जोईन किया त सबसे पहले मैं आपके चैनल की देखरेक कर रहे हैं भाई सन्जीव जी को और सुधीर जी को आपके इस चैनल को बहुत सारी शुबकामनाय दूँगी बहुत सारी बधाई दूँगी और मुझे लगता है कि चाहे वो इलेक्ट्रोनिक मीडिया हो और चाहे दूसरा मीडिया हो आप लोगों के माध्यम से समाज को जगरुक करने की जो भूमिका आप लोगों की रहती है बहुत सरहनिय होती है मैं बहुत सरी शुबकामनाई देती हूं और उमीद करती हूं कि आपका चैनल इसी तरीके से आगे बढ़ता रहेगा जहां तक मेरा पॉलेटिकल फिल्ड में आने की बात है आपने बिल्कुल ठीक किया कहा मैं खुद भी बीए बीएड हूं और ऐसा लगता था मेरे पेरेंट्स को भी कि महिलाओं के लिए सबसे अच्छा अगर कोई जॉब है कोई फिल्ड है तो वो टीचर लाइन का बहुत अच्छा फिल्ड है उन्होंने मुझे ब परिवार का माहूल था कि समाज किस तरह से सुधरे और परिवार के बच्चों को चाहे वो लड़का हो या लड़की हो उन्हें किस तरीके से समाज में अग्रणी हो करके काम करना चाहिए वो संसकार मेरे परिवार के रहे संगठन के रहे तो कॉलेज करने के बाद में ये त जाइत्व होता है जैसे जैसे समझदार होते गए तो लगा कि समाज को हमारी जरूरत है 1997 में जब दिल्ली के अंदर 14 साल बाद दिल्ली नगर निगम का गठन हुआ जो कि 14 साल भंग रही 1997 के अंदर ये तैह हुआ कि दिल्ली के अंदर नगर निगम में 33 परसंट आरक्षित सीटे महिलाओं के लिए होंगी उस समय भारतिय जन्ता पार्टी में महिलाएं नहीं होती थी तो उन्होंने RSS को कहा कि आप अपनी महिलाएं जो फिल्ड में काम कर रही है उन्हें दीजिए मान्य लोकसभा की स्पीकर जो इस समय है सुमित्रा महाजन जी वो भी स्वयम राष्ट सेवी का समीती से हैं दूसरा मैं भी आई राष्ट सेवी का समीती से और बीजेपी ने मुझे मांगा RSS से कि आप हमें दीजिए और हम इस महिला को चुनाओ लड़ाएंगे उसी प्रक्रिया के तहट सन 1997 में मैंने भारते जन्ता पार्टी से चुनाओ लड़ा दिली के सबसे कम उम्र की पारशद होने का सुभाग्य मुझे मिला नजबगर जो उनकी चेर्मेन में रही अपार्टमेंट प्रोमोशन कमेटी मेरे पास में रही उसके बाद में बहुत सारी महत्वपून कमेटियां MCD में होते हुए मैंने देखी 2013 में चुनाओ मैंने लड़ा तो कुल मिला जुला करके 2015 में चुनाओ लड़ा और पीछे मुड़ करके देखने की भी ज़रूरत महसूस नहीं हुई एक और सवाल मैं आपसे इसी समधित करना चाहूँगा इतना लंबा आपका राजने की सफरहा है चा साल पहले लहर चली थी केजजवाल की लहर पांस साल केजजवाल हिंदुस्तान की सबसे पुरानी पार्टी कॉंग्रेस को आपने जॉइन नहीं गिया बीजेपी में आप रही लेकिन क्या ऐसा आपने आमादी पार्टी में देखा कि आपने आमादी पार्टी जॉइन कर ली मैं बताती हूँ आपको, आपने सही कहा, राजनेती केरियर मेरा 25 साल का केरियर है, भारती जनता पार्टी में जो कुछ आज से दो दशक पहले था, आज वो एक खोखला वरिक्ष की तरह से हो गई है, और मुझे लगता है कि जिस पेड की जड़े हरी भरी नहीं रहती, उसके पेड, पते, फलफूल वो असानी से फलते फूलते नहीं है, आज की अगर मैं BJP की बात करूँ, तो आज की BJP एक खोखले वरिक्ष की तरह से है, वालेंटियर भागे-भागे मारे-मारे फिरते हैं, उनको कोई सम्मान नहीं है, माथा देखके टीका किया जाता है, आपकी जेब में कितना पैसा है, आपकी पीठ कितनी भारी भर कम है, उसके सब के बेस के उपर राजनीती में आपका आकलन किया जाएगा, आपका अपना चरित्र क्या है, आपका अपना व्यक्तित्व क्या है, आपकी अपनी योग्यता क्या है, इन सब चीजों पर कोई गौर BJP मे करके समाज का भला करना चाहेगा सुभाविक तोर पे मैं उसका हिस्सा बनूंगी दो हजार बारा के अंदर आमादनी पार्टी का गठन हुआ अंदोलन से निकली हुई पार्टी है मैं जिस समय भारते जनता पार्टी में एक मैगजीन मैंने निकाली थी जब राजनाच जी व तक समाज का प्रतेक प्रक्ति नहीं जुड़ेगा राजनीती अच्छी नहीं होगी उन्होंने मुझे कहा कि हम एक नई पार्टी का गठन कर रहे हैं आप मेरे साथ जुड़ो मुझे भी वक्त लगा क्योंकि एक पत्थर बहुत समय से एक जंगे पड़ा हो तो भारी होता ह है तो मुझे लगा कि शायद हम जैसे बच्चों के जीवन में हम लोग क्या करना चाहते हैं शायद भारते जंता पार्टी के लोग हमारी तरफ देखेंगे लेकिन उन्होंने नहीं देखा होता है देखिए ये एक नॉर्मल बात है बहुत सारे आज ऐसे बड़े बुजर्ग हमारे बीच में नहीं है या हमसे कहीं चूट चूट चुके है अकसर ऐसा होता है कि जिस व्रिक्ष को हम लगाते है उसका फल हम नहीं खापाते है तो सुभाविक है कुछ व्यचारिक मतभेद को आप उसको कहलो या कई बार ऐसा मुश्किल हो जाता है आने वाली पीड़ी पीछे वाली पीड़ी को साथ ले करके नहीं चल पाती है उनके जो भी कुछ है वो आंतरिक तोर पे है लेकिन अन्ना जी ने जो पौधा लगाया वो पूरी तरह से फलफुल रहा है और उनकी वीचारदाराओं को जैसे बरस्टाचार नहीं होना चाहिए उनका पहला मुद्दा था भारत को पूरे भारत को हम बरस्टाचार मुक्त करेंगे आज हमारी सरकार भी उस पहली को लेकर के चल रही यह विचारदारा में फर्क ह अगर राजनेतिक पहलू को नाच हुए, तो क्या उसका जीवन आपको संभव लगता है? आज गली में, गलियारों में, चाई की दुकान पर, परचून की दुकान पर, घर में, टीवी के सामने, वटसब पे, मीडिया पे, फेस्बुक पे, हर आदमी कही न कहीं अपने अपने नहीं होती, वेक्ति की विचारधारा उसको गंदा और अच्छा बनाती है, तो मुझे तो लगता है कि अगर प्रतेक वेक्ति और विशेश तोर पे, नौजवान फेड़ी, महिला है, वो महिला है, जो आज तक केवल घरों को देखती आई थी, आज वो, मैंने देखा, मैं स पुथल हो रही है, दिली की राजनीती कैसे फेर बदल उसमें हो रहा है, लोगों की सोच क्या है, इवन देन क्योंकि समय के अभाव के कारण कभी-कभी मैं टीवी नहीं देख पाती हूं, नियूज नहीं सुन पाती हूं, आज मेरी मा जब मैं घर जाती हूं, तो मुझे ब महिला जिसने आज तक केवल परिवार को कैसे पालना है उस पर ध्यान दिया, लेकिन आज वो राजनीतिक विश्यों को लेकर कि चर्चा कर रही है, यानि अर्विन जी की राजनीती ने महिलाओं को जागरू किया है, नौजवानों को जागरू किया है, पूंड राज्य का दर्जा दिलाने की मांग आमादी पार्टी की शुरू से रही है, आज भी इसके आवाज उटती है, एक विधाय के तोर पर आप जन्ता के बीच में रहते हैं, समझते हैं हर चीज को, भावना गोड कितना जरूरी समझती है पूंड राज्य को, क्या क्या का काम रुके सब लोग जानते हैं दिली केंदरि शाशीत प्रदेश है, मुझे लगता है कि आमादी पार्टी ने दिली में आकर के जिस तरह का इतिहास रचा है, आज हमारी कंडिशन शायद उस राजा की तरह है, जिसको राजा बिना बना दिया, मुकुट पहना दिया, कुर्सी पर बि नहीं है, डिडिये हमारे पास में नहीं है, आज कोई व्यक्ति अगर मेरे एरिये का आ गया, उसको कोई पडोसी से जगडा हो गया, किसी महले में जगडा हो गया, या किसी चलते वे आदमी के साथ में कुछ बात हो जाती है, तो उसकी सीधी-सीधी शिकायत अगर हम पुलि डीडिये के पास में है, ना जाने कितने सारे ऐसे रोड, कितने सारे ऐसे महले, कितने सारी सडकें, जो आज भी डीडिये के पास में है, लेकिन क्योंकि हमारे अधिकार शित्र में नहीं है, हम उनको नहीं मनवा पाते, हम विकास के वो कारे नहीं कर पाते, आज हमारे हाथ कई तरह की योजनाई बना रहे हैं आमादी पार्टी के ऐसा नया देने वाली है अपने वोटर्स को देश दिली के जनता को और कितनी सीटे आप उमीद करते हैं देखिए लोकसभा की साथ सीटों पर दिली के अंदर मेरी पार्टी चुनाव लड़ रही है और हम केवल और परेकाल नई बनी हुई पार्टी हमारी सोच हमारी नियत हम क्या कुछ अच्छा कर सकते हैं उन सब भिहाब पर हम इस जनता से वोट मांगेंगे और मैं विशेश तोर पे आपके चैनल के माध्धम से ये अपील करूंगी लोगों से कि देश का प्रधान मंत्री चाहे कोई हो उस बात को सोचना छोड़ दे आपका विकास कैसा होगा आपके परिवार का भविकास बकारों के हातों के सुरक्षित है पार्लम विधान सभा ने जिन्हों ने हमसे बात की शक्रत्रि राजनीथी के बारे मेंगे और isolation के बारे में और साथ ही साथ इन्हों पूर्ण राज्य का दर्जा मिलना दिल्ली में कितना जरूरी है। देख तरे इंडिया टाइम 24 नियूज।